सत्यनारायण भगवान की जय। स्वागत है मित्रों आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि के मेरे प्यारे दर्शकों मित्रों, आपके सबसे बड़े दुश्मन हैं यह तीन नाम के लोग। अगले 48 घंटे में सावधान, रोज रोज आपके ऊपर टोटके कर रहे हैं। अभी भी वक्त है, समय रहते संभल जाओ और इनके बारे में इनकी सारी हकीकत और सच्चाई जान लो। वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बार ओम विष्णु देव अवश्य लिख दीजिएगा। दोस्तों, आंख बंद कर लोगों पर भरोसा करना बंद कर दीजिए, क्योंकि यह तीन नाम के लोग आपके सबसे बड़े दुश्मन हैं और आने वाले दस दिनों में यह तीन लोग आपकी जिंदगी को बर्बाद करके रख देंगे। यदि आज की इस वीडियो को आपने शुरू से लेकर आखिर तक देख लिया तो इस वीडियो में आपको सभी जानकारी देंगे कि आखिर वह कौन तीन लोग है, आखिर वह कौन तीन नाम के लोग हैं जो आपके सबसे बड़े दुश्मन है, जिनसे आपको हमेशा दूर रहना है और सावधान रहना है। क्योंकि दोस्तों, अगर हमें दुर्घटना होने से पता पहले ही चल जाए कि आखिर हमारे जीवन में आने वाले समय में क्या घटना होने वाली है, तो हम उससे बच सकते हैं। हमको पता लग जाएगी ये मेरा दुश्मन है, तो हम उससे दोस्त तो दो कदम दूर ही रहेंगे। तो सावधानी भरी इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप दोस्तों आने वाले संकटों से बच सकोगे, आने वाले संकटों से आप दोस्तों खुले दिल से सामना कर सकोगे, क्योंकि दोस्तों वीडियो अंततः देखिए, क्योंकि एक एक वीडियो के दोस्तों जो मिनट है आपके लिए बहुत कीमती है। एक एक व्यक्ति के बारे में हम आपको बताएंगे, उसकी आदतों के बारे में, उसके आचरण के बारे में, उसके व्यवहार के बारे में, उसके नाम, परिवार सभी के बारे में। दोस्तों उसके कच्चे चिट्ठे आज के इस वीडियो में खोलने वाले हैं। सर्वप्रथम बजरंग बली को मानने वाले इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि बालाजी महाराज के होते हुए कोई दुश्मन भी बाल का दोस्तों एक छोटा सा हिस्सा भी बांका नहीं गढ़ सकता। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में जो भी तीन बार जय बजरंग बली, जय बजरंग बली, जय बजरंग बली लिखेगा, पवन पुत्र हनुमान उसको हर एक बला से अवश्य बचाएंगे। यह दस दिनों का समय दोस्तों आपके लिए बहुत ही शानदार, बहुत ही दोस्तों खुशकिस्मत से भरा आपके लिए होने वाला है, क्योंकि इन दस दिनों में सितारे तो भले ही आपका साथ दे रहे हैं, परंतु आपको मंगल यानी कि बालाजी महाराज का साथ मिलने वाला है, जिसके चलते दोस्तों जो इधर उधर की जो शक्तियां होती हैं बुरी आपका कुछ भी नहीं उखाड़ पाएगी। साथ ही दोस्तों जो भी लोग आपसे जलते हैं, जो आपके खिलाफ टोने टोटके करते हैं, जो दुश्मन हैं आपके, जिनकी काली नजर दोस्तों होती है, वे भी आपका बाल तक बांका नहीं कर पाएंगे, क्योंकि दुश्मन भी अब नतमस्तक होने वाले हैं आप लोगों के आगे बजरंग बली कई। दोस्तों आभार आपके ऊपर पूरी तरह से आ चुकी है, ऐसे में कोई भी आपका बाल तक बांका नहीं कर पाएगा।
परंतु कुछ सावधानियां रखना जरूरी है जिससे हम आने वाली मुसीबतों से पहले ही बच जाएं, पहले ही सावधान हो जाएं। अक्सर दोस्तों आप लोग बोलते हो कि कौन है वह नाम वाले लोग, कौन है वह नाम वाले लोग, कौन है वह नाम वाले लोग। आप बोलते हो परंतु आप नाम तो बताते ही नहीं हो। लेकिन इस वीडियो में आपको नाम भी बताएंगे, बिल्कुल दावे के साथ कहेंगे। सबसे पहले आपके अच्छे दोस्तों दोस्तों के बारे में बताते हैं, यानी कि सबसे अच्छा आपका कौन है, सबसे अच्छा रिश्तेदार कौन है, सबसे अच्छे दोस्त कौन है जो आपका भला चाहते हैं, जिनके ऊपर आप आंख बंद कर भरोसा कर सकते हैं। यदि दोस्तों आपका सबसे अच्छा दोस्त कौन हो सकता है, आप सभी यह चाहते हैं, और आपका संभावित शत्रु कौन हो सकता है, सभी राशियों के साथ आप आसानी से घुल मिल जाते हैं। दोस्तों आप दोस्तों हर एक इंसान के साथ घुल मिल जाते हैं, क्योंकि स्वाभाविक रूप से जो आपका स्वभाव है एक स्नेही आत्मा वाला है। वैसे कुछ ऐसी राशियां हैं जो आपके साथ पूरी तरह से घुल मिल जाती हैं, मगर हमारा सुझाव यही है कि दूसरों के साथ आप पूरी सावधानी बरतें। आपकी राशि एक निश्चित वायु चिन्ह है, यूरेनस नामक एक ग्रह द्वारा नियंत्रित होता है। दोस्तों इस राशि के अभी नौ एवं बहिर्मुखी व्यक्तित्व वाले होते हैं। आपकी राशि स्वतंत्र होती, यानी कि किसी के दोस्त आप अंडर में रहकर काम नहीं करते, नौकरी के लिए आप नहीं रहते हो, ज्यादा ज्यादा लोग आप व्यापार करना ही पसंद करते हो। आप दोस्तों आजादी की मांग रखते हो, चाहे यह उनका काम हो या फिर उनका रिश्ता। ये बड़े ही ऊंचे स्तर के बुद्धिजीवी होते हैं, मिलनसार होते हैं और आकर्षक लोग होते हैं। दोस्तों आप उनके साथ ज्यादा दोस्ती करना चाह देखो, जिनकी जो ऊर्जा है इनसे पूरी तरह से मेल खाती है, यानी कि आप बहुत ऊर्जावान हैं। दोस्तों आप बहुत ज्यादा लगन वाले हो, बहुत ज्यादा स्फूर्ति रहती है आपके अंदर। आप अपने जैसे लोगों से दोस्ती करना चाहते हो। आप दोस्तों आलसी लोगों के पास भटकते भी नहीं हो। नए तरीकों से आप दोस्तों लोगों को चुनाव दे देते हैं। ऐसे लोगों का साथ इन्हें यानी कि आपको पसंद है, जो आकर्षक हो, ऊर्जावान हो, गतिशील व्यक्तित्व वाले हो। अब अगर बात करें कि आपकी राशि के कौन सबसे बड़े दोस्तों मित्र है या फिर कौन आपका सबसे बड़ा सगा है, इनके ऊपर आप आंख बंद करके भरोसा कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि। मेष राशि के साथ आपके संबंध अच्छे होते हैं। वह इसलिए होते हैं क्योंकि आपका और उनका जो स्वभाव होता है वह आवेग वाला होता है। शुरू से ही आप और वह बहुत अच्छी तरह से दोस्ती के बंधन में बंध सकते हैं और इस बंधन को मजबूत बना सकते हैं।
मेष राशि वालों के साथ संबंध अगर आपके बन जाते, वह तो बहुत लंबे समय तक चलते हैं। मेष राशि वाले आपसे दोस्ती निभाने के लिए जान तक दे सकते हैं। ऐसे होते हैं मेष राशि के लोग। आपके लिए अब बात अगर मिथुन राशि की की तो आपके लिए तो बधाई हो, आपको शायद अपना जुड़वा मिल चुका है। मिथुन राशि वाले आपके जुड़वा होते हैं, ये समझ लीजिए। मिथुन की जुड़वा राशि बहुमुखी और आजाद स्वभाव की होती है। यह बिल्कुल आपकी ही तरह है। ये समझ लीजिए कि यह आपके ही भाई है या आपके ही जुड़वा है। आपकी राशि के लोगों के साथ आपको दोस्ती में संतोष और उत्तेजना दोनों का अनुभव होता है। दोस्तों, जो मिथुन राशि है, इनका स्वभाव और आपका स्वभाव दोनों का मिलता जुलता है। एक दूसरे के लिए आप दोनों स्वाभाविक आत्मीय दिखते हैं। दोनों में ही दोस्त एक गुण पाया जाता है। मिथुन वाले भी थोड़े से भावनात्मक होते हैं और आपकी राशि के लोग भी भावनात्मक होते हैं। दोनों ही दया करते हैं, सभी लोगों पर दया करते हैं और यह गुण दोनों में ही पाया जाता है, जिससे क्या होता है, एक दूसरे की भावनाओं को अच्छे से समझ जाते हैं। आप लोग लोगों की दया देखते हैं, आप दोनों का लोगों के प्रति प्यार भाव थोड़ा ज्यादा होता है और मिथुन वाले जो होते हैं वे भी कुछ इसी तरह के होते हैं, जिसके कारण वे आपकी भावनाएं जल्दी पढ़ लेते हैं और आप भी उनकी भावनाएं जल्दी पढ़ लेते हैं। इससे दोस्तों क्या होता है, मिथुन राशि और आपकी राशि के लोगों के विचार भी मिलते हैं, जिससे आप लोगों की दोस्ती अच्छी होती है। इसमें जो जुड़ाव होता है, यानी कि इनके बीच प्रेम संबंध हो, वह भी बहुत आगे तक जाते हैं। या फिर शादी के संबंध हो, या घर परिवार में हो, या दोस्ती में हो, इनके संबंध बहुत ज्यादा चलते हैं और ये एक दूसरे को बहुत पसंद भी करते हैं। इसलिए आपकी राशि और मिथुन राशि के संबंध बहुत अच्छे, गहरे और जन्मों जन्म तक चलते हैं। अब बात अगर आपकी राशि और सिंह राशि के बीच की करें तो सिंह राशि वाले लोग मजबूत होते हैं और आपके और इनके संबंध भी मजबूत होते हैं। आप दोनों जब साथ होते हैं तब बड़े ही उत्साही महसूस करते हैं। दोस्तों, आपको इनके साथ रहने से बहुत अच्छा लगता है। ये जो सिंह राशि वाले होते हैं, ये अगर चाहें तो दोस्तों आपके लिए कुछ भी कर जाए, वो आपके प्रेम पाने के लिए कुछ भी कर जाए, ऐसे लोग होते हैं। आप इन पर आंख मूंद कर भरोसा कर सकते हैं। इनकी राशि के दोस्तों स्वामी भी यही संकेत देते हैं, इसलिए अगर आप चाहें तो इन पर भरोसा कर लीजिए, ये लोग आपको कभी धोखा नहीं देंगे। अब बात दोस्त धोखे की हो चुकी है, कुसंगति की हो चुकी है, तो वह राशि आती है दोस्तों वृश्चिक राशि, यानी कि ध्यान से सुनिए, सबसे पहली राशि आती है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि आपकी दोस्तों थोड़ी सी यूं कहें तो दुश्मन राशि हो गई। इन लोगों से आपकी कभी नहीं बन सकती, भले आपके परिवार में हो या फिर कोई आपका दोस्त। शादीशुदा जिंदगी में आपका पार्टनर की राशि वृश्चिक हो, आपके माता पिता की वृश्चिक हो, परंतु देख लीजिएगा आपके गुण मिल जाएंगे इनसे।
आप दोनों का ही स्वभाव ऐसा होता है कि आप बद्धा ही मजबूत नेतृत्व देते हैं। साथ ही दोस्तों, होता क्या है कि आप दोनों ही बड्डे जिद्दी होते हैं। एक वजह यह होती है कि जिसकी वजह से आप स्वाभाविक तौर पर आप एक दूसरे के साथ नहीं रह सकते। आपके इस रवैये की वजह से और इनके इस रवैये की वजह से दोनों के रिश्तों में निराशा आती है। दोनों ही जिद्दी, दोनों ही गुस्से वाले, दोनों ही दोस्त मन में थोड़ी सी कुंठा रख लेते हैं। एक दूसरे के प्रति बोलते कुछ भी नहीं है, परंतु मन में गहरी चाल रखते हैं। वृश्चिक राशि वाले क्या करते हैं, मन ही मन सभी चीजें दबा कर रखते हैं, जिसके चलते इनके अंदर दुश्मन भाव पैदा हो जाता है। और जब यह किसी को मन ही मन अपना दुश्मन मान लेते हैं तो फिर तो दोस्तों समझ लीजिए, उस व्यक्ति के खिलाफ कभी भी ये दोस्ती करेंगे ही नहीं, बल्कि उसको नीचा गिराने की कोशिश करेंगे। अगली चीज है, आपकी राशि क्या है? थोड़े से दिल का उपयोग ज्यादा करती है, भावनात्मक ज्यादा रहती है। ये कठोर दिल के होते हैं, जिसके चलते इन दोनों का समावेश थोड़ा सा मुश्किल माना जाता है। लेकिन दूसरे लोग क्या करते हैं दोस्तों, अगर इनको लग जाए कि हाँ ये इंसान गलत है, तो फिर वे उस इंसान से कभी भी आंख तक नहीं मिलाते। ऐसे ही आपके लिए क्या होता है कि आप अगर उस इंसान से अगर आपको प्रेम हो जाए, कि आपको किसी व्यक्ति से प्रेम हो गया, तो फिर दोस्तों आप उसी के पीछे लग जाओगे। फिर चाहे वह आपको कितना ही नीचा गिराए, फिर भी आप उसके प्रेम में पड़ोगे। आप गिड़गिड़ा के उसके सामने प्यार की भीख मांगेंगे। दोस्तों, वह आपके प्रेम को नहीं समझेगा। वह व्यक्ति दोस्त आपकी भावनाओं तक को नहीं समझेगा। और दोस्तों, अगर आपके खिलाफ उसके मन में कुछ बैठ गया तो दोस्तों वह आपको गिराने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगा। एक तो धनु राशि हो गई, एक वृश्चिक हो गई, इन दोनों से थोड़ा सा दूर रहिए। आप दोस्त तो कभी प्रेम संबंधों में भी आते हैं तो कुछ ना कुछ खिटपिट आनी ही आनी है, लड़ाई झगड़े होने ही होने हैं। साथ अगर आपका विवाह हो गया है इन राशियों के साथ, तो भी दोस्त शादी में थोड़े से टकराव तो होंगे ही। परंतु अगर आप चाहते हैं कि जिसका हो ही गया है और वह चाहता है कि मेरे जीवन में सब कुछ न हो, तो आप चाहे तो अपनी कुंडली किसी अच्छे पंडित से दिखाकर आप अपनी कुंडली में थोड़े से फेरबदल कर सकते हैं। यानी कुंडली दिखाकर एक दूसरे में जो भी कमियां आए उसकी पूजा पाठ करवा लें। बुध अगर कमजोर है, यानी कि किसी के ऊपर बहुत हावी है और किसी का बुध कमजोर है, तो दोस्त जिसका कमजोर है वह थोड़ा सा बुध देवता को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय कर ले। पंडित जी सब बता देंगे, तो ऐसा करने से दोस्तों थोड़ा सा हल मिल सकता है। साथ ही एक चीज यह भी है कि आपको यानी कि आपके ही लोगों को थोड़ा सा अपने अंदर परिवर्तन कर लेना है, परंतु जिंदगी भर मन मारकर आपको नहीं जीना है। जितना हो सके आप खुल कर रहिए, क्योंकि आप मन बहुत मारते हो तो आप लोगों को ठेस नहीं पहुंचाते हो। लेकिन दोस्तों आपको जानकर बहुत हैरानी होगी कि आपके ही घर में छुपा है आपका काल।
आने वाले समय में करेगा पीठ पीछे बहुत बड़ा विश्वासघात। दोस्तों, यदि मैं कहूं कि आपके ही घर में आपका सबसे बड़ा दुश्मन छुपा हुआ है तो आपको कैसा लगेगा? परंतु आपके मन में कई सारे सवाल आएंगे और आप हमको कहेंगे कि गुरुदेव, आपके आपके विचार कैसे हैं? हमारे घर में तो हमारे अपने रहते हैं जो हमारा भला चाहते हैं, हमारे विश्वास पात्र लोग रहते हैं जिन पर हम आंख मूंद कर भरोसा करते हैं। जी दोस्तों, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आपकी, जिस पर आप आंख बंद करके विश्वास करते हैं वही दोस्तों आपको विश्वासघात करने वाला है, आपके खिलाफ दोस्तों धोखा देने वाला है। जिसके ऊपर विश्वास करते हो वही लोग आपको लूट कर खाने वाले हैं। आज के इस वीडियो में एक बहुत बड़े कड़ी डेडवे सच से पर्दा उठने वाला है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में दोस्तों कई लोगों की सच्चाई आपके सामने आने वाली है, तो आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा कि वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जानकार यह जानना आपके लिए बहुत जरूरी है और बहुत महत्वपूर्ण है। एक एक जानकारी आपके लिए दोस्तों बहुत कीमती होने वाली है। दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करें। वीडियो को लाइक करना बहुत जरूरी है, बड़ी ही मेहनत से इस प्रकार की वीडियो बनती है, तो लाइक करिए और नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए जय बजरंग बली पवन पुत्र हनुमान जी आपकी रक्षा करेंगे, आपके पूरे परिवार की रक्षा करने के तो बोलिए जय बजरंग बली। ध्यान से सुनिएगा, आप जो भी बताएं। दोस्तों, सबसे पहले जो आपका स्वभाव है, आपकी राशि के लोगों का जो स्वभाव होता है वह बहुत ही नरम होता है। दोस्तों, आप सभी से बहुत अच्छा व्यवहार करते हैं, चाहे कोई अपना हो या पराया। आप सभी से बहुत अच्छे से व्यवहार करते हैं, चाहे कोई आपका दिल दुखा दे तो भी दोस्तों आप उस पर वापस से भरोसा करने लग जाते हैं। एक बार किसी ने आपको धोखा दे दिया और पुनः वह व्यक्ति बोले कि अरे मैंने तो गलती से कर दिया, तो आप उसकी बातों में वापस आ जाते हैं। इतने दोस्तों आप सरल स्वभाव के हैं, चाहे आपके दुश्मन हो या दोस्तों पर आए उनको तो आप ज्यादा दूर के नहीं समझते। उनके साथ आप गलत व्यवहार नहीं करते, उनके साथ भी आप अच्छा ही व्यवहार करते हैं। आपके मन में दोस्तों किसी के प्रति कोई बुरी भावना नहीं आती है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि आप किसी का बुरा करना तो दूर, आप किसी का बुरा करने का सोचते भी नहीं हैं। दोस्तों, आप लोगों का जो मन है वह इतना ज्यादा पवित्र है कि आप दुश्मनों की भी कभी-कभी मदद कर देते हैं। दुश्मनों के बारे में भी कभी गलत नहीं सोचते हैं। कभी-कभी अगर आपको मारने वाला आपके पास रोकर आए तो आप दोस्तों उसके प्यार से बचकर उसकी भी मदद कर देते हो। आप इतने दयालु और इतने दोस्तों स्वच्छ राधा के हो, परंतु दोस्तों आज आप सभी जानते हैं कि यह जो युग है कैसा युग है, कितना दोस्तों काल्पनिक जो हम सोचते थे पिछले समय में वह अब दोस्तों वास्तविक बन रहा है। आज के युग में व्यक्ति अपने भले के लिए, अपने फायदे के लिए, अपने स्वार्थ के लिए अपने अपनों तक को धोखा दे देता है।
आप सभी जानते हैं, साध्य आपकी राशि में भी यही लिखा हुआ है। दोस्तों, अगर आपके सबसे ज्यादा जो दुश्मन है, सबसे ज्यादा जो आपके साथ विश्वासघात करते हैं, वह आपके अपने ही होते हैं। और आज का युग है दोस्त, किसी पर भरोसा नहीं करने का है और किसी पर दया नहीं करने का है। आजकल दोस्तों, जो इस कलयुग के लोग हैं, व्यक्ति है, वह फिराक में बैठे हुए होते हैं। किसका सामने वाला थोड़ा सा कमजोर हो उनका, इसको इसके जगह से हटाकर उस जगह पर मैं खड्डी डढ़ा हो जाऊं। सभी लोग जिस फिराक में बैठे हुए आपके अपने दोस्तों से फिराक में बैठे हुए होंगे, कुछ कुछ कि कब ये थोड़ा सा डगमगाए, थोड़ा सा कमजोर हो और इसको रास्ते से हटाकर इसकी पोजीशन मैं हड़प लूं। आप तो बहुत अच्छा है, आप लोगों की दोस्तों मदद करते हैं, आप लोगों की भावनाओं को समझते हैं, आप दोस्तों दुश्मनों का भी कभी बुरा नहीं सकता। आपका मन भी स्वच्छ है, मन में छल कपट नहीं है, परंतु आपके जो सबसे बड़े दुश्मन हैं आपके आसपास ही घूम रहे हैं। दोस्तों, आपको दोस्त बस निगाह है, चारों ओर फ्रेंड की जरूरत है, जिस पर आप भरोसा करते हो वही लोग आपको धोखा दे जाते और आपकी राशि में भी बस यही चीजें दिखाई दे रही हैं। आपको दोस्त जीवन में सबसे बड़ा धोखा, आप जिस पर सबसे ज्यादा भरोसा करते हैं, जिसके कंधे पर आप दोस्तों रखकर चलाने की बातें करते हैं, वही इंसान आपको दोस्तों धोखा देता है। और धोखा आने वाले समय में सबसे बड़ा विश्वासघात भी वही इंसान करता है। कई लोग हैं जो आपके ही घर में बैठकर आप यही घर को आग लगाने का काम कर रहे हैं। ऐसे में दोस्तों, हम आपको बता दें कि हमारे कई सारे रिश्तेदार होते हैं जो हमारे आसपास ही होते हैं, जिनके घर पर आना कई बार दोस्तों होता रहता है। हमारे कई पड़ोसी भी होते हैं, कई ऐसे मित्र होते हैं जिनका हमारे घर पर आना जाना लगा रहता है। आपके घर आ रहे हैं, जा रहे हैं और आपने इन लोगों को हक भी दे रखा है कि यह दोस्त तो कुछ भी कर सकते हैं आपके लिए। आप इन पर पूरी तरह से विश्वास करते हैं, तभी ये आपके इतने अपने हैं। लेकिन आपकी यही दोस्त नर्मदा का ये लोग फायदा उठाते हैं। आपके पीठ पीछे आपके अपनों को भी यही लोग भड़काते हैं। तो ऐसे लोगों पर कतई भी भरोसा न करें। ध्यान रखिएगा कि कोई किसी का सगा नहीं होता, सब पहले अपना भला चाहते हैं। कुछ लोग ऐसे होंगे आपके पास जो धीरे धीरे करके आपका विश्वास इतना जीत लेंगे, इतना जीत लेंगे कि एक दिन जब वह आपको आपके अपनों के खिलाफ अगर भड़काए होंगे तो दोस्तों आप उनके खिलाफ पूरी तरह से हो जाएंगे। आप अपने अपनों तक को छोड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे। आप घर में भी लड़ाई झगड़े करने लगेंगे। इतना यह लोग आपको भड़का देते हैं। कई बार हम देखते हैं कि घर की बहू को कई आसपास के लोग होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, वह जो भड़का देते हैं, फिर घर में लड़ाई शुरू हो जाती है। घर की सास को भी भड़का देते हैं, जिससे घर में भी लड़ाई होना शुरू हो जाती है। तीसरे के दोस्तों कहने में हर घर का एक इंसान आ जाता है और फिर वह घर का इंसान पूरे घर को दोस्तों अस्त व्यस्त कर देता है।
पूरे घर में लड़ाई झगड़ा होना शुरू हो जाता है। यह आपने हमेशा देखा होगा, हमेशा पाया भी होगा। कई दोस्त कच्चे कान के होते हैं जो क्या करते हैं कि लोगों की बातों में आसानी से आ जाते हैं, लोगों के भड़काने पर आसानी से भड़क भी जाते हैं। अभी मैं कहूंगी आपके घर में इस नाम का व्यक्ति है और वही दोस्तों आपको बर्बाद कर रहा है, आपके अलावा ये कर रहा है, आपको ये कर रहा है, तो आप दोस्तों मेरी बातों में आकर उसके खिलाफ हो जाओगे। आपको दोस्तों आपके मन में उसके प्रति शंका पैदा हो जाएगी। यही होता है दोस्तों कि जो कच्चे कानगे होते हैं, जो आसानी से किसी की बातों में भी आ जाते हैं, और हमारे आसपास के लोग जो हमारा बुरा चाहते हैं, जो हमारा अच्छा होता नहीं देखते हैं, वह यही पर वार करते हैं। वह हमारे घर के लोगों को भड़काते हैं, हमारे खिलाफ करते हैं और हमारे परिवार में दोस्तों दूरियां पैदा करते हैं, लड़ाई झगड़े उत्पन्न करते हैं। तो आपको ऐसे पड़ोसियों से, ऐसे रिश्तेदारों से दोस्तों बचकर रहना है, साथ ही आपके घर के लोगों को भी बच के रहना है। ये आपकी जिम्मेदारी है कि ऐसे लोगों से बिल्कुल दूर रहें और ऐसे लोगों की बातों में ना ही खुद आएं, न ही अपने घर के लोगों को आने दें, क्योंकि ये लोग कभी भी आपके घर में सुख शांति नहीं देख सकते हैं। जब भी आप परिवार के, आप घर के लोग, दोस्त खुश नजर आओगे और ऐसे लोग आपको खुश देखेंगे तो इनके अंदर बहुत ज्यादा जलन की भावना पैदा होती है और ये लोग मन ही मन प्लानिंग करने लगते हैं कि कैसे मैं इस परिवार की खुशियां छीन लो, इस घर को दोस्तों मैं तोड़ दूं। बस ये लोग यही चाहते हैं। आपको ऐसे लोगों से दूर रहना है। ऐसे लोग क्या करते हैं, आपका विश्वास जीतते हैं, आपका दिल जीतते हैं, आप पर पूरा भरोसा करवाते हैं और फिर यही लोग दोस्तों आपके मन में फूट डालते हैं, आपके मन में तरह तरह की बातें डालते हैं कि देख ले तेरे साथ ये घर आते थे, घर वालों ने घर वालों को ये ऐसे कर दिया। यहां दोस्त तो ऐसे लोग होते हैं जो आपको इतना अपना बना लेते हैं, आपके मन में इतने दोस्तों अपनापन जगह देते हैं कि यह लोग आपके सामने आपका बुरा करेंगे, आपके लोगों का भी बुरा करेंगे तो भी आपको नहीं दिखेगा। दो भी दोस्त तो क्या होगा कि आप लोग इनको अपना ही समझेंगे, ये जो भी करेंगे आपको अच्छा लगेगा। यही लोग दोस्त तो आपका सबसे बड़ा काल होते हैं जो आपके आसपास ही रहते हैं और आपका बुरा चित्त है। इन लोगों का सबसे बड़ा मकसद होता है दोस्तों आपकी खुशियां छीनना, आपकी तरक्की को नहीं होने देना, आपको आगे बढ़ते हुए नहीं देखना। यह लोग आपको आगे बढ़ते हुए कतई नहीं देख सकते। जैसा कि दोस्तों इनके मन में जलन बहुत ज्यादा होती है, ये किसी इंसान को अगर हंसता हुआ भी देख ले तो इनकी काली नजर उस इंसान पर लगा देते हैं जो इंसान फिर कभी भी हंसने के लायक ही नहीं बचता है। आपको ऐसे अपने लोगों से बचना है, से पड़ोस से बचना है, ऐसे रिश्तेदारों से बचना है, साथ ही अपने घर परिवार को भी बचाना है। तो बोलिए जय माता दी, हर हर महादेव। आज की बस इतना ही। आशा है आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करिए।